नमस्कार दोस्तों एगरीटे गुरुजी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्तुरेश जाड दोस्तों भारत में किसान भाईयों की परमुक समश्याओं में एक समश्या है नील गायों का खेतों में आके इस फसको चट करके चले जाना और इस समश पूरे बारत के सभी किसान पर जूज रहे हैं उसे बचने के लिए बहुत से उपाय हैं जो काफी महेंगे भी होते हैं उपाय सस्ता भी होता है तो उसी क्रम्या आज मैं आपके लिए एक ऐसा जुगाड लेके आया हूं जिसकी साहिता से हम अपने खेतों से नील गाया यान चैनल को सब्क्राइब करके पार साइस गंटे की निशान को दबाना ना पुले ताकि हम जब भी वीडियो डाले इसका तुरंत नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो चलिए दोस्तों यह वह जुगाड जिसकी साहिता से हम खेतों से नील गायों को बगा सकते हैं यह देखन का जबर्दस तरीके से होता है कि खेतों से नील गायों भग जाती है और दूसरी बात अगर आप बंदूक से अगर फायर करते हैं तो उसका खर्चा भी कभी लगता है जबकि आप इसमें एक रूपे से भी कम लागत में एक बार का दमगा कर सकते हैं तो सबसे पहले देख लगता है क्या चीज है उस्तों यह जो पाइप का टुकड़ा देख रहे हैं 14 इंची का 110 mm का पाइप पिछे यह ठकन लगा हुआ है और आगे यह रेडियोस लगा हुआ है जो 110 mm को 60 mm करता है फिर यह डेड़ फीट के आसपास का एक पाइप लगा हुआ है अंदर इसमें अ यह सारा ही जोगाड मिला कि आपको यह पाइप मिल जाएगा तैया हो जाएगा जोगाड बनके तैयार हो जाए इस तरत तो फिर इसमें यह काम करता है कारभेट यह कारबेट आपको 100 especially किलो के इसापसे बाजार में मिल जाएगा और इसका इतना सा टुकड़ा आपको इस्त इतना ही आसान है fire करना उतना ही इसके बाद में यह जब danger कव जाता है वह बात करते इस वीडियो में लेकिन सबसे पहले चला के इसका fire करके लेते हैं दोस्तों जब यह जुगाड तैयार हो जाए को करना कुछ नहीं, इतना सा कारबेट लेना है, अगर इससे कम भी लेंगे तो चल जाएगा, इसको सिंपल सा यहां से डालना है, और इतना सा पानी, जब डाल देंगे, उसके बाद में आपको सिंपल सा यहां से पाइप लगा के, थोड़ा सा वेट करना है, ताकि अंदर अच्छी परकार से गेस बन जाए, अब हम फायर करने के लिए तही आ रहे हैं, सिंपल सा यहां से एक लाइटर को प्रेस कर देना है, जैसा ही, आपने देखा कितना जोर से दमाका हुआ, तो दमाका बहुत जबर्दस तरीके से हुआ, लेकिन, इस दमाके के किसान भईयों को क्या सावधानी रखनी यह बात करनी बहुत जरूरी है, तो जैसे कि कारवेट आप हमने डाला अंदर, कारवेट जब पानी के संपर्ग में आता तो गेस बननी शुरू हो जाती है, उसके बाद में जैसे यहां से लाइटर दबाते हो, अंदर चिंगारी प आख पंद्रा से बीस मिंद्ट तक, अगर उस वक्त इसकी अंदर जागने की गलती हमने कर दियो, अंदर से फाइर हो जाएगा तो आपका मुह जुलस जैएगा, यह अगर हाथ भी लगा हुआ और इदर से फाइर हो खार हो जायेगा, आपका हाथ जूलस ने की समश्य हो ज तो आजकाल बाजार में जुगाड मिलने भी लग गए हैं अगर नील गाया यानि की रोजड़े पगाने के जुगाड आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे और इस जुगाड के बारे में आपका क्या सोचना यह बात आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और अगर वीडियो आप देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके जुरू बताएं उमिद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा मिलता हूं बहुत जल्द एक नए वीडियो में जब तक के लिए जए जवान जए किसान